बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष पूर्व मुख्यमंत्री मायावती ने 2022 के विधानसभा चुनाव में किसी भी दल के साथ गठबंधन नहीं करने के ऐलान के साथ ही यह भी एक तरह से संदेश दे दिया है कि वह अकेले ही चुनाव मैदान में उतरेंगी। ऐसे में मायावती के सामने तमाम तरह की नई रणनीति बनाने के अवसर होंगे तो तमाम तरह की चुनौतियाँ भी उनके सामने होंगी। उत्तर प्रदेश में एक तरफ जहाँ बहुजन समाज पार्टी के तमाम नेता उनसे दूर हो चुके हैं, वहीं संगठन को बूथ स्तर तक मजबूत करने और लगातार बहुजन समाज पार्टी के घट रहे जनाधार को बढ़ाने की भी उनके सामने चुनौती होगी। ईटीवी भारत ने बहुजन समाज पार्टी की एकला चलो की राह को लेकर राजनीतिक विश्लेषक एवं दलित चिंतक प्रोफेसर रविकांत से बातचीत की।
देखिए, मुझे लगता है कि उनकी जो शैली रही है अब तक, उन्होंने गठबंधन बहुत कम किए हैं। चुनाव के बाद गठबंधन करना मुझे लगता है उनके लिए ज़्यादा मुफीद होता है। पिछले लोकसभा चुनाव में सपा के साथ जो उन्होंने गठबंधन किया, निश्चित तौर पर उनको फ़ायदा मिला। आ, लेकिन उसके पहले 2017 का उन्होंने विधानसभा चुनाव अकेले लड़ा था, हालाँकि सीटें उनकी सिर्फ 19 आई थी। और इधर मुझे जो लग रहा है कि जिस तरीके से परिस्थितियाँ बन रही थी, ओम प्रकाश राजभर ज़रूर कह रहे थे कि वो BSP के साथ जाना चाहते हैं, लेकिन कहीं सीटों के तालमेल को लेकर के बात नहीं बनी होगी, इसलिए उन्होंने अकेले चलने का ऐलान किया है। आ, मुझे लगता है कि वो पोस्ट पोल जो संभावनाएं देख रही हैं कि हो सकता है कि हंग असेंबली हो और उसमें आ, उनको मुख्यमंत्री बनने का अवसर मिले, एक ही रणनीति हो सकती है। देखिए, जब पूर्ण बहुमत की सरकार बनी थी BSP की 2012 में, सॉरी 2007 में, आ, उस समय 206 सीटें मिली थी, लेकिन जो वोट ऑफ परसेंटेज था वो 33.5% था, मैंने साढ़े तीस प्रतिशत वोट मिला था। उसके बाद पिछले चुनाव में आ, उन्हें महज बाईस फीसदी वोट मिला है, 2012 में छब्बीस फीसदी वोट मिला था। तो बाईस फीसदी वोट दिखाता है कि कहीं ना कहीं जो उनका आधार वोट है वो खिसका है। अगर हम दलित जोड़ लें और मुस्लिम जोड़ लें तो वो बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन इस हिसाब से लगता है कि उनको वोट मिला नहीं उस तरह से। हाँ, ये ज़रूर है कि जाटव जो 11 से 12 परसेंट है वो उनके साथ जुड़ा हुआ है, बाकी जो कैंडिडेट की अपनी जाति के समीकरण होते हैं वो उनको वोट मिलते हैं, लेकिन 22 फीसदी वोट से या तेईस फीसदी वोट से कुछ होने वाला नहीं है। जब तक जो परसेंटेज है वोट का वो तीस के आसपास नहीं पहुंचता है तब तक मुझे लगता है कि जीतना तो बहुत मुश्किल है। तो ये परिस्थितियां हैं और इनमें लग रहा है कि जाटव वोट के अतिरिक्त, बल्कि उसमें भी मुझे लगता है कि जो अखिलेश के साथ उन्होंने गठबंधन तोड़ा है उसके बाद बहुत सारे जो पढ़ा लिखा तबका है जाटवों में भी, वो भी इस बात को महसूस कर रहा है कि मायावती ने ठीक नहीं किया है, वो धोखा दिया है, जो सामाजिक न्याय की राजनीति है वो कहीं पीछे जा रही है। तो उस वजह से अखिलेश को वो समर्थन मिल सकता है उन लोगों का, आ, लेकिन चुनाव में आखिरी तौर पर तो मुझे लगता है कि जाटव अधिकांश वोट मायावती के साथ रहता है। हाँ, ये ज़रूर है कि जैसे धारा 370 पर उन्होंने मोदी सरकार का समर्थन किया था, वो भावनात्मक मुद्दा है मुसलमानों के लिए, तो वो वोट भी खिसक गया है ज़ाहिर तौर पर। उसके पहले भी मायावती ने बीजेपी का समर्थन किया है। 2003 में गुजरात में वो चुनाव प्रचार करने जाती हैं, कभी भी उन्होंने बीजेपी के खिलाफ बहुत कड़ा संदेश कोई नहीं दिया है, वो कड़ा कोई स्टैंड नहीं लिया है। तो इससे मुझे लगता है कि मुस्लिम भी बहुत ज़्यादा उनके प्रति विश्वास नहीं रखता है। इस चुनाव में तो जो सीधे तौर पर बीजेपी को हराने के लिए चुनाव होने जा रहा है, इसमें तो मुझे नहीं लगता है कि मुस्लिम उनके साथ जुड़ेगा। आप देखना होगा कि सोशल इंजीनियरिंग किस तरह से वो रखती हैं। अभी जो पंचायत के चुनाव हुए थे उसमें ज़रूर उन्होंने प्रत्येक विधान विधानसभा में एक जो जनरल सीट है उस पर एक ब्राह्मण कैंडिडेट दिया था, लेकिन क्या वो 2007 को दोहराने की कोशिश करेंगी, माने अपने दलित वोट के साथ वो ब्राह्मणों को साथ लेकर के चलेंगी? और सबसे बड़ा सवाल तो ये है कि क्या ब्राह्मण बीजेपी को छोड़कर के उनके साथ आएगा? तो अब ये तो चुनाव के पहले समझ में आएगा कि वो किस तरह से अपने सीटों का बंटवारा कर रही हैं।
धीरज त्रिपाठी, ETV Bharat, Lucknow.